हेलो फ्रेंड्स, और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दिवाली के फेस्टिवल में ट्रेनों में कंफर्म टिकट मिलना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। काफ़ी लोग जनरल टिकट निकाल कर भी स्लीपर या फिर एसी थ्री टायर इकोनॉमिक में भी सफ़र करते हैं। जो लोग कंफर्म टिकट के साथ में यात्रा कर रहे हैं उन्होंने पिछले साल में काफ़ी जो है तो कंप्लेनें की है कि हम लोग कंफर्म टिकट निकालने के बाद भी जनरल टिकट वाले हमें बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे हैं। इसी बात को देखते हुए साउथ सेंट्रल जोन के हजूर साहिब नांदेड़ डिवीजन ने एक स्पेशल ट्रेन चलाने की घोषणा की है। ये स्पेशल ट्रेन चलाई जाएगी मुंबई लोकमान्य तिलक टर्मिनल से करीमनगर और करीमनगर से Mumbai Lokmanya Tilak terminus railway station के दरमियान में। बात करें इसके ट्रेन नंबर की, लोकमान्य तिलक टर्मिनल से करीमनगर रेलवे स्टेशन के दरमियान में, तो इसका ट्रेन नंबर होगा zero one zero six seven Mumbai Lokmanya Tilak terminus Karimnagar special express. ये ट्रेन उनतीस अक्टूबर 2024 से तो 5 नवंबर 2024 के दरमियान में चलाई जाएगी। बात करें इसके रूट की, लोकमान्य तिलक टर्मिनल से निकलने के बाद ये ट्रेन थाना, कल्याण, इगतपुरी, नासिक road, Manmad, Nagarsol, Aurangabad, Jalna, Partur, Selu, Parbhani junction, Purna junction, Hazur Sahib, Nanded, Mudkhed junction, Dharmabad, Basar, Nizamabad junction के होते हुए ये ट्रेन करीमनगर रेलवे स्टेशन पहुंच जाएगी। ये ट्रेन उनतीस अक्टूबर 2024 से तो 5 नवंबर 2024 के दरमियान में चलाई जाएगी। बात करें इसके वापसी के शेड्यूल की, तो वापसी में इसका ट्रेन नंबर होगा zero one zero six eight Karimnagar से मुंबई लोकमान्य तिलक टर्मिनस के दरमियान में स्पेशल एक्सप्रेस। ये ट्रेन करीमनगर से निकलने के बाद निजामाबाद, बासर, धर्माबाद, मुदखेड़, नांदेड़, पूर्णा, परभनी, सेलू, परतूर, जालना, औरंगाबाद, नागरसोल, मनमाड़, नासिक रोड, इगतपुरी, कल्याण, थाना के रास्ते Mumbai Lokmanya Tilak terminus railway station पहुंच जाएगी। ये ट्रेन 30 अक्टूबर 2024 से तो 6 नवंबर 2024 के दरमियान में चलाई जाएगी। रेक की अगर बात की जाए इस ट्रेन में तो AC first class, AC two tier, AC three tier, sleeper और जनरल कोचेस के साथ में ये ट्रेन रन करेंगी लोकमान्य तिलक टर्मिनल से करीमनगर रेलवे स्टेशन के दरमियान में। तो ये थी आप लोगों के लिए दिवाली में स्पेशल एक्सप्रेस चलाई जाएंगी लोकमान्य तिलक टर्मिनल से करीमनगर और करीमनगर से लोकमान्य तिलक टर्मिनस रेलवे स्टेशन के दरमियान में, उसको लेकर इन्फॉर्मेशन। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल Junaid Vlogs को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। आपके लाइक और सब्सक्राइब करने से मुझे और मोटिवेशन मिलता है न्यू वीडियोस बनाने का। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।